रे कृष्णा फ्रेंज ये भले ही करोना ने पूरे दुनिया को डरा दिया होगा लेकिन इस महामारी ने हम इंसानों को बहुत कुछ सिखाया भी है ये बिन गुलाया महमान न जाने हमारे साथ कई महने रहेगा या कई साल रहेगा लेकिन हमको तो हमारी जिन्दगी जीने पाओगे बिल्कुल नहीं तो इस दौर में भी संगीत प्रेमी छोटे मोटे प्रोग्राम्स करकर अपना हुनर जो है वो खुद कैसे परकते हैं दूसरों को किस तरह से हेल्प करते हैं सुधार करने में इसके लिए अपुर्वयश म्यूजिक जिम से जुडे यूट्यूब प्रत्यक्षविद्यार्थी इनका एक ओनलाइन प्रोग्राम हुआ संडे 14 जून को इस प्रोग्राम में जिन्होंने गाने की कोशिश की वो कोई बड़े सिंगर्स प्रोफेशनल गायक नहीं है लेकिन वो हिम्मतवान जरूर है वो ऐसी कोशिश करकर क्या सुधार करना चा चैनल पर अपलोड कर रहा हूं ताकि आप भी समझे कि गल्तियां कैसी होती है वो बू थम्स डाउन यह आप करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उसमें से हम सीखेंगे कि सुधार क्या करना चाहिए तो इन सिंगर्स की यह हिम्मत आपको अच्छी लगी हो तो जर मैं खैलो जो हूंद आपको प्रेखा इर्ला को कि अदुधार नितिना यह आपको कि अधर्ण मतुरा यह अधर है यह यह अधर्या सुक्छाशबर्स नियुदा यह अधर्य। क्या विद्दासागर जी हवा यू दाट से एट दोक्टर नीटा पतवर्दन सिटिंग एर इस अडियान्स तर्फ अप्सब कर दिजी अप्सब कर दिजी मैं सब को मुट कर दू एक शेप्सेट थे सिंगा मिनल कनी स्कॉट पल-पल किल पाथ एसर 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 पल-पल दिल के पास तुम रहती हो पल-पल दिल के पास तुम रहती हो जीवनी की प्यास ये कहती हो पल-पल दिल के पास तुम रहती हो हर शाम आखो पर तेरा आचल लहराए हर रात यादों की बारात ले आए मैं सास लेता हूँ तेरी खुशबू आती है एक मेहका मेहकासा पैगाम लाती है मेरे दिल की धड़कन भी तेरे गीत गाती है पल-पल दिल के पास तुम रहती हो कल तुझको देखा था मैंने अपने आंगन में जैसे कह रही थी तु मुझे बालो बंधन में एक ऐसा रिष्टा है एक ऐसे सपने है देगाने होकर भी क्यों लगते अपने है मैं सोच में रहता हूँ डर-डर के कहता हूँ पल-पल दिल के पास तुम रहती हो मैं सोच में रहता हूँ तुम सोच में रहता हूँ तुम समझोगी दीवाना मरी करातरू दीवानों की ये बाते दीवाने जानते है जलने में क्या मजा है परवाने जानते है तुम यू ही जलाते रहना आ आ कर खाबों में पल-पल दिल के पास तुम रहती हो जीवान नी दी प्यास ये तहती हो पल-पल दिल के पास तुम रहती हो बेरी नाइस बेरी नाइस इस लॉकडाउन में ये हमारा पहला ओनलाइन प्रोग्राम करके हमने क्या सीखा नमबर एक ओनलाइन प्रोग्राम कैसे करते हैं ये हमने सीखा नमबर दो, प्रोग्राम होने से पहले जो arrangements करनी रहती है जैसे हमारा track हमको in place रखना पड़ता है वो हमने सीखा नमबर तीन, ये online प्रोग्राम करते वाक सिर्फ singer unmuted होना जरूरी होता है दूसरे जितने भी प्रेक्षक हैं उनको अपना-पना connection mute में रखना जरूरी होता है ताकि वो उनके घर बैठे कुछ अगर बात कर रहे हैं, आवाज कर रहे हैं तो वो disturbance इस प्रोग्राम में न हो आज के इस प्रोग्राम में लगबग सभी singers करेक्ट पट्टी में गा रहे थे करेक्ट सुर में गा रहे थे करेक्टाल में गा रहे थे लेकिन वो काराओ के track volume कितना रखना चाहिए और गाते वक्त किस volume में गाना चाहिए इसकी समझ भी हो गई कहीं सारे गानों में आपको वो background काराओ के track की आवाज कम सुनाई देगी और singers की आवाज बड़ी सुनाई देगी ये बाते हमने इस online session में सीखी है और हमारी कोशिश रहेगी कि अगले session में हम इन बातों को ध्यान में रखकर ये गलतियां नहीं दोराएंगे हमारी गलतियां हमारी भूले पकड़ कर हसने वाले और मुफ्त में राय देने वाले सेकड़ों मिलेंगे आप उनमें से अगर नहीं हो तो जरूर हमको tips दीजिए suggestions दीजिए जिससे हम इस program में technical improvements कर पाएंगे Thank you very much